दोस्तों नमस्कार दोस्तों जैसा कि सबसे पहले मैं रिक्वेस्ट किया करता हूं कि मेरा जो यह चैनल है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और पास में जो बेल आइकन है उसको भी दवा देवें ताकि आपको हर बार वीडियो टाइम पर मिल सके दोस्तों आज कल हमारा खान पान इतना बिगड़ गया हम ध्यान नहीं देते हम सिर्फ टेस्ट पे ध्यान देते हैं और बाहर का खाना ज्यादा खाना पसंद करते हैं जब भी हम बाहर का खाना खाएंगे आप मान लेना के आपके ऐसी डिटी जरूर बनेगी कबज भी रहेगी पेट भी गुड़ गुड़ करेगा खाना भी आठ गंटे तक नहीं पचेगा आपको ऐसा लगेगा जैसे अभी अभी खाया है खातो लेते हो आप लेकिन आप पर असर सबसे ज़्यादा लीवर पर पड़ता है और लीवर खराब होने के बाद में यह मानिये के दिरे-दिरे हमारे अन्यकों बीमारियां घर कर जाती है सबसे पहले हमारे अंदर खून की कमी आएगी तब आम पता चलेगा और एक खून की कमी आगई और उसके बाद में आपके लीवर पर सोजन आने के बाद में सोजन जब आएगी तब आपको पता चलेगा कि हमारे लीवर खराब हो रहा है लीवर खराब होने के क्या कारण है ज्यादा नहीं आपको मै तोड़ा सा बता रहा हूं कि जो जादा शराब पीते हैं न, शराब पीने से लीवर खराब होता है, या तर लोग शराब पीते हैं और अपने आपको बहुत दिखाते हैं कि हम बहुत जादा शराब पीते हैं, उनका हाल देखिए लीवर खराब हो जाता है, दूसरा कारण जो होता है वो होता है जंक फूड खाना हम उल्टा पुल्टा बोजन कर लेते हैं उसके कारण भी हमारा लीवर खराब हो जाता है तीसरा कारण होता है कि हम तली भूनी चीज़ें बहुत ज़्यादा खाते हैं तो तली भूनी चीज़ें खाने से भी हमारे लीवर पे बहुत ज़्यादा बुरा असर पड़ता है चौती चीज हम कोल ट्रिंक पीते हैं बहुत ज़्यादा बाजार में जाते हैं कोवर पीते हैं बडरींग अमको बहुत बढ़ा मानते पी रहूं हैं लेकिन तो आपको क्या करना है इसके लिए मैं दवाई बता रहा हूं आप इसके लक्षन सुन लीजिए कि जब आपके जी गबराने लग जाए बैठे बैठे आपके जीवन में कभी ऐसा दोर आए और जी गबराने लग जाए या आपकी भूख एकदम हो जाए भूख ना लगे भू ही नहीं लग रही पच्न है और या फिर आपको चलते चलते डाइडिया की शिकायत हो जहें तो यह मान लेना कि आपका लिवर खराब हो रहा है आपका लिवर में में शुजन आ गई है और तब आपको अपने आपको संभाल लेना चाहिए और जल्दी से जल्दी जो मैं पुश्के को ले लीजिए कुछी दिनों में आप ठीक हो जाएंगे ज्यादा गबराने किया हो शकता नहीं है लेकिन गल्त पह्मी किया तो यह मानिए कि डाक्टर के पास में एक इलाज होता है कि वो काटके भैंकना जानता है और कुछ नहीं जानता कि किसी भी चीज को काटक कि भैंकना डाक्टर का काम होता है तो आपको क्या करना है आपको एक लोकी लेनी है एक लोकी लेनी है और उसको पानी में दोना है पहले पानी में दोके आपको क्या करना है कि नीबू ले लेना नीबू को काटके और लोकी के उपर नीबू रगड़ना आपको अच्छी तर कंसही रस्लि उसके अंदर जायेगा, साथ में जितना भी उसके छोटे से छोटा कोई कतरा जमा होगा तो सारा का सारा उतर जाएगा, अब आपको च्छीलना नहीं है इसको और भीना चिले आप इसको कदुकस पे ग्रेट कर लो, ग्रेट करके या फिर आप इस पीश करके और आप मिकसी के अंदर बी आप इसको ग्राइन्ड कर सकते हैं ग्राइन्ड करके आप कपड़े में डाल कर छान सकते हैं अब आप जब ग्राइन्ड करू तो आपको क्या करना है के इसके अंदर हरा दनिया आप इसके अंदर पांच पतियां हरे दनिये की डाल देना पांच पतियां इसके अंदर तुलसी की की डाल लेना पांच पतियां इसके अंदर पुदीना की डाल लेना और ग्राइंड कर लोगे तो सब का रस निकल जाएगा इसके रस को आप निचोड़ लो उसके बाद में इसके अंदर तीस मिली लिटर आप गिलोई का रस डालो तीस मिली लिटर गिलोई का रस डालो और सवाद के अंदर अनुसार एक छोटा सा चमत अच्छा है उसके अंदर सेंदा नमक डालो काला नमक डालो आपका यह पेय त्यार हो गया है आप इसको सुबह खाली पेट लेना है आपको खाना खाने के बाद में नहीं लेना है खाली पेट लेना है इसको और ज्यादा दिन नहीं लेना है पांच दिन लेना है सिर्फ इसको पांच दिन में आपके लीवर को डिटोक्सी फाई कर देगा आपके लीवर को बचा लेगा आपका लीवर खराब नहीं होगा इसको पांच दिन ही पीना है और आप छे महीने में एक बार अगर पीते रहे तो लीवर आपका कभी खराब नहीं होगा इसको आजमा के देखना और मुझे भी जो भी आजमाएगा मुझे धन्यवाद जरूर प्रेशित करेगा मुझे अपने नुष्के के ऊपर प्राउड है कि मेरा नुष्का फैल नहीं है तो दोस्तो नुष्का बनाना जिसका लीवर खराब है आप नुष्का बना लेना पी लेना ठीक हो जाना मैं आपके स्वास्ते की कामना कर रहा हूं इसके साथ साथ में मिलेंगे अगले वीडियो में जै हिंद जै बारत